Okay class eighth, let's start. अपने किसके बारे में बात करते हैं, हमारा चैप्टर चल रहा था coal and petroleum. तो हमने petroleum रिफाइनरी के बारे में अभी तक हमने अच्छे से रीड कर लिया था कि petroleum रिफाइनरी क्या होती है, यानी कि पेट्रोल के petroleum को जब मतलब क्या किया जाता है, अलग अलग रिफाइन किया जाता है, तो उसमें से काफ़ी सारे प्रोडक्ट बनते हैं। काफ़ी सारे प्रोडक्ट कौन कौन से, जैसे क्या हो गया petroleum gas, liquid form gas, LPG, ठीक है, जो कि होम और इंडस्ट्रीज़ के अंदर यूज़ किया जाता है। अपने घर पर भी अपने होम के अंदर घर पर सिलेंडर वगैरह यूज़ करते हैं एलपीजी वगैरह के। पेट्रोल इससे बनता है जो कि motor fuel, aviation fuel, solvent for dry cleaning वगैरह, उन सब के अंदर अपने क्या किया जाता है, इसका यूज किया जाता है। फिर इससे बनता है कैरोसिन, जो कि स्टोव वगैरह, लैंप वगैरह, जेट एयर क्राफ्ट्स वगैरह के अंदर इसका यूज किया जाता है। डीजल हो गया, fuel for heavy motor vehicles, electric generators वगैरह, इन सब के अंदर मतलब क्या किया जाता है, इसका यूज किया जाता है। ल्यूब्रिकेंट ऑयल, ल्यूब्रिकेशन, ठीक है, यानी कि जो ल्यूब्रिकेंट ऑयल आपने देखा होगा जो मतलब बाइक वगैरह के अंदर या फिर मतलब अलग अलग व्हीकल्स वगैरह तो उन सब के अंदर इसको डाला जाता है। पैराफिन वैक्स, बिटुमन, ठीक है, जो पेंट और रोड से सरफेसिंग वगैरह के अंदर, ऑइंटमेंट्स, कैंडल, वैसलीन वगैरह, जो वैसलीन अपने घर पर यूज करते हैं, ठीक है, उन वो भी पैराफिन वैक्स इसी से बनती है, और कैंडल्स वगैरह, ठीक है, इसी से क्या होते हैं, सारे के सारे बनते हैं, ठीक है। अब देखो एक नेचुरल गैस होती है। नेचुरल गैस क्या होती है, जो कि जब मतलब अपनी रिफाइनिंग करते हैं, जब पेट्रोल वगैरह को निकाला जाता है पाइप्स के थ्रू, तो ऊपर ऊपर की तरफ कौन सी गैस, एक नॉर्मल जो क्या होती है गैस प्रेजेंट होती है, उस गैस को क्या बोला जाता है, नेचुरल गैस बोला जाता है, compressed natural gas. CNG used for power generation. Power generation के लिए इसको क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। अब देखो सीएनजी का प्रॉफिट्स क्या है, ये इसमें ध्यान में रखना, ये पॉल्यूटेंट फ्री होते हैं। कैसे होते हैं ये, पॉल्यूटेंट फ्री होते हैं, यानी कि इसके अंदर किसी भी टाइप का पॉल्यूशन वगैरह जनरेट नहीं होता, ठीक है, किसके अंदर, नेचुरल गैस के अंदर, ठीक है। ये सीएनजी यानी कि पॉल्यूटेंट फ्री होते हैं, इको फ्रेंडली होते हैं, किसी भी टाइप का पॉल्यूशन वगैरह क्रिएट नहीं होता। जैसे अगर एलपीजी, पेट्रोल, डीजल वगैरह इनको बर्न करते हैं तो हार्मफुल गैसेस सिक्रेट होती है, कौन सी, sulphur dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, ठीक है। तो ये वाली सारी की सारी हार्मफुल गैसेस क्या होती है, जनरेट होती है। वेयर एज नेचुरल गैस के अंदर ये वाली सारी की सारी गैसेस जनरेट नहीं होती। एलपीजी है, इसके अंदर भी जनरेट होती है, सल्फर के अंदर जनरेट होती है, बट इतना ज़्यादा नहीं होता एज कंपेयर टू पेट्रोल वगैरह के। ओके स्टूडेंट, class 8 इतना समझ में आया होगा आप सभी को। ओके class 8, तो देखो जैसे क्या है, दिल्ली, वडोदरा, गुजरात वगैरह इस साइड के अंदर क्या होता है, यानी कि नेटवर्क पाइपलाइंस वगैरह इनके अंदर बिछाई गई है, तो वहाँ पर क्या होता है, गैस की सप्लाईज वगैरह क्या हो जाती है, ईजिली हो जाती है, ठीक है। होम के अंदर जैसे बड़ी बड़ी मेट्रो सिटीज़ के अंदर है, ठीक है, अपने यहाँ अवेलेबल नहीं है तो अपने यहाँ पर क्या सप्लाई होते हैं, सिलेंडर सप्लाई होते हैं, ठीक है। लेकिन मेट्रो सिटीज़ जो बड़ी बड़ी सिटीज़ होती है, ठीक है, जो स्मार्ट सिटीज़ हैं, ठीक है, उनके अंदर पाइपलाइंस को एग्जिस्ट किया जाता है, जिससे क्या होता है घरों तक पाइपलाइंस आती है, जिसके अंदर ईजिली क्या होता रहता है, यानी कि अपने बिलिंग वगैरह करते रहते हैं और उसके अकॉर्डिंग क्या होते रहते हैं, यानी कि सिलेंडर वगैरह जो गैसेज वगैरह आती रहती है। India has vast reserves of the natural gas, अपने यहाँ पर नेचुरल गैस काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है। आवर कंट्री कहाँ कहाँ मिलती है, त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र, कृष्णा गोदावरी डेल्टा यानी कि रिवर्स वगैरह उसके साइड में। Some natural resources are limited. अब कुछ ऐसे रिसोर्सेज हैं जो कि हमारे पास में लिमिटेड अमाउंट के अंदर है। एक तो हमने देखा था अनलिमिटेड अमाउंट में, जैसे क्या हो गया, सनलाइट हो गया, एयर हो गया, वाटर हो गया, सोइल हो गया, ये क्या हमसे अनलिमिटेड अमाउंट के अंदर है, ठीक है। बट कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि मतलब लिमिटेड अमाउंट में होते हैं, like as fossil fuel. Fossil fuel में हमने पढ़ा था कौन कौन से आते हैं, कोल हो गया, petroleum हो गया, तो ये दोनों के दोनों आते हैं। फिर बात करते हैं फॉरेस्ट्स की। फॉरेस्ट भी हमारे पास एक लिमिटेड क्वांटिटी में है। कंटिन्यू अगर अपने कट करते रहेंगे तो उसके बाद में क्या होगा, कंटिन्यू कट करने के बाद में क्या होगा कि जैसे ही काफ़ी ज़्यादा कटते जाएंगे तो ऑक्सीजन की जो क्या होगी, यानी कि जो नेचर के अंदर ऑक्सीजन है उसमें क्या आती रहेगी, कमी आती रहेगी। और जब काफ़ी ज़्यादा कमी आ जाएगी तो क्या लिविंग बींग्स क्या अलाइव कर पाएंगे, सर्वाइव कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। मिनरल्स, मिनरल्स का भी अगर अपने कंटिन्यू इसी टाइप के अंदर यूज करते रहेंगे तो एक टाइम पर मिनरल्स वगैरह सारे के सारे क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो burning of these fuels major cause of the air pollution. सबसे बड़ा और मेजर इशू आज के टाइम के अंदर क्या है, एयर पोल्यूशन का मेनली रीजन रहता है। एयर पोल्यूशन क्या होता है, यानी कि जब अपने काफ़ी ज़्यादा अमाउंट के अंदर क्या करते रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट के अंदर बर्निंग वगैरह करते रहते हैं, गैसेज वगैरह की, सीएनजी वगैरह की, एलपीजी वगैरह की जब बर्निंग होती है, पेट्रोल डीजल वगैरह, तो इनके बर्निंग या कंबशन की वजह से क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा गैसेज सिक्रेट होती है। सी ओ टू हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो गया, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, ठीक है। तो इस टाइप की सारी की सारी जो गैसेज होती है काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए क्या होती है, हार्मफुल होती है। और इतनी ज़्यादा जब हार्मफुल होती है तो उससे क्या होता है, एयर पोल्यूट होता है। एयर पोल्यूट होने की वजह से हमारा इन्वायरमेंट भी पोल्यूट होता है, ग्लोबल वार्मिंग जैसे केस होने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। और लॉन्ग टाइम तक इसका इफेक्ट रहता है और इसका इफेक्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमारी बॉडी या हमारी हेल्थ के ऊपर पड़ता है। किस टाइप में पड़ता है, यानी कि हमें अस्थमा वगैरह, ठीक है, या फिर लंग प्रॉब्लम या फिर अलग-अलग टाइप की मतलब ब्रीथ से रिलेटेड रेस्पिरेटरी डिजीज होने के चांसेस रहते हैं। ओके स्टूडेंट, अब देखो इंडिया के अंदर petroleum conservation research association PCRA advises people how to save petrol diesel while driving their tips are, ठीक है। तो मतलब पीसीआरए ये एक हमारे कंजर्वेशन बना हुआ है, ठीक है, एक एसोसिएशन बना है petroleum कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन, जो कि ये बताता है कि हमें पेट्रोल डीजल को सेव करना चाहिए, किस टाइम में करना चाहिए। जैसे हमें क्या होना चाहिए, जब रेड लाइट हो तो हमें इंजन ऑफ कर देना चाहिए, जिससे क्या होता है पेट्रोल की सेविंग होती है। ओके स्टूडेंट, इतना समझ में आया, थैंक यू।
देखो यहाँ पर क्या है कि कुछ जो पीसीआरए ने जो मतलब मेथड सजेस्ट किए हैं वो देखो, ड्राइव एट ए कांस्टेंट और मॉडरेट स्पीड, हमें ज़्यादा स्पीड पर नहीं चलना चाहिए, ठीक है। Switch off the engine at traffic lights at place where have you wait, यानी कि जब आप वेट वगैरह कर रहे हो या रेड लाइट हो तो बंद कर देना चाहिए। Ensure correct tyre pressure, tyre का प्रेशर भी करेक्ट होना चाहिए। Ensure regular maintenance of the vehicle, vehicle की कंटिन्यू मेंटेनेंस होनी चाहिए। अगर आप कंटिन्यू मेंटेनेंस वगैरह नहीं करते तो उसके अंदर ऑयल वगैरह वो क्या ज़्यादा लेगा, ज़्यादा अमाउंट के अंदर खपत होगी। तो हमें इन सब बातों का क्या रखना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए। ओके स्टूडेंट, आपका ये चैप्टर क्या हो चुका है, फिफ्थ चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। अब अपने इस कुछ कीवर्ड्स के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आंसर अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। ओके स्टूडेंट, तो कोल, कोल क्या होता है, जो एक ब्लैक कलर का जो हार्ड कलर का सब्सटेंस था, हार्ड सब्सटेंस था, उसको क्या बोला जाता है, कोल, जो कि फ्यूल वगैरह या फिर थर्मल जो पावर प्लांट्स होते हैं उनके अंदर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के अंदर या इंडस्ट्रीज वगैरह में यूज किया जाता है। कोल गैस यानी कि कोल को बर्न करने के बाद में जो गैस क्रिएट होती है उसको क्या बोला जाता है, कोल गैस। कोल टार जिसे हमने क्या, क्या बोलते हैं, डामर भी बोला जाता है, हमने पढ़ा था इस डामर के बारे में। कोक जो कि मतलब यानी कि अलग-अलग टाइप के अंदर इसको मतलब इंडस्ट्रीज वगैरह के अंदर इसको यूज किया जाता है, ठीक है। फॉसिल फ्यूल, ठीक है, फॉसिल फ्यूल के अंदर मेनली अभी पढ़ा था हमने, दो चीज़ें आती है, कोल आता है और दूसरा क्या होता है, petroleum आ गया, ठीक है। इंडस्ट्रीज वगैरह में यूज होता है, petroleum को रिफाइन करके काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स वगैरह बनाए जाते हैं। नेचुरल गैस, नेचुरल गैस कौन सी होती है, जैसे क्या हो गया सीएनजी, ठीक है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, जो कि मतलब किसमें से निकाली जाती है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, जैसे मतलब रिफाइनिंग करते वक्त जब पाइप से डाली जाती है तो ऊपर ऊपर जो गैस प्रेजेंट होती है, ऑयल, जैसे यहाँ ऑयल है तो ऊपर की तरफ जो गैस प्रेजेंट होती है उसको क्या बोला जाता है, सीएनजी, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस बोला जाता है। petroleum, इसी petroleum को रिफाइन करके अलग-अलग चीज़ें बनाई जाती है, पेट्रोल बनाया जाता है, ठीक है, डीजल बनाया जाता है, केरोसिन बनाया जाता है, पैराफिन वैक्स, बिटुमिन वगैरह ये सारे बनाया जाता है। petroleum रिफाइनरी क्या होती है, यानी कि उस जगह को, यानी कि वहाँ पर जब जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मशीन्स वगैरह को सेटअप किया जाता है, जिसकी हेल्प से क्या किया जाता है, अ, उनको रिफाइन किया जाता है। किसको रिफाइन किया जाता है, petroleum को रिफाइन करके अलग-अलग क्या किए जाते हैं, उसमें से प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। Okay student, I hope so आपको इतना समझ में आया होगा। Thank you and have a nice day.